दोस्तो आज मैं आपको अमेरिका की साथ खास बाते बताने वाला हूँ जो शाद आपको पता ना हूँ दोस्तों आज अमेरिका का नाम दुनिया के सबसे ताकतवर देश में आता है पर क्या आपको पता है कि एक वक्त था जब अमेरिका भी किसी देश का गुलाम हुआ करता था बारत की तरह अमेरिका भी ब्रिटेन का गुलाम हुआ करता था उस वक्त ब्रिटेन ने अमेरिका के लोगों का बहुत शोषण किया लेकिन सन 1773 में जॉर्ज वाशिंटन के नेतरित्वे में अमेरिका की 13 बस्तियों ने आजादी की गोशना की थी और दीरे दीरे करके पूरे अमेरिका को अजाद करवा दिया और आधोनिक अमेरिका अस्तित्वे में आया अमेरिका देश में कुल पचास राज्य हैं जिन में से वाशिंटन डिसी उनकी रास्तानी है और सबसे बड़ा शेहर है दूसरा यह है कि सन 1866 में अमेरिका ने रशिया से आलास्का को 7.2 मिलियन डॉलर में करीदा था रूस को डर था कि अगर बिटियन के साथ यूद होता है तो बिटियन आलास्का पर कबजा कर लेगा दीसरा फैक्ट यह है कि पूरी दुनिया में सबसे ज़दा आबादी के मामले में चाहिना और भारत के बाद अमेरिका का नंबार आता है अमेरिका की कुली आबादी करीब 33 करोड है चौता फैक्ट यह है अमेरिका में कोई भी व्यक्ति दो बार से ज़ादा अधिक बार राष्ट्रपती नहीं बन सकता है पर फ्रैंक्लिन डी रूसवेल्ट एक मात्र ऐसे इंसान थे जो चार बार राष्ट्रपती बने थे वो सन 1933 से लेकर 1945 तक चार बार चुने गए और चार बार राष्ट्रपती बने पांचवाईया है आपने इता स्टेच्यू अफ लिबर्टी का नाम तो जरूर सुना होगा लेकिन क्या आपको पता है सन 1884 में फ्रांस ने अमेरिका को इसे गिफ्ट में दिया था चटा फैक्ट यह है अमेरिका के लोग हर साल लगभग 30 लाग करोड का जुवा खेलते हैं और अन्त था वैसे तो अमेरिका काफी मौडर्न देश मना जाता है और यहां मेलाओं और बुल्शों को हर तरह की आज़ादी है पर अमेरिका के कुछ शित्र में दू इंच से जादा हुचाई वाले हील पहना गैर कानूनी है तो दोस्तों फिलाइट थिर बस इतना है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट जरू कीजेगा और सब्स्ट्राइब करना मत दूएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में